So hello guys, it's Ayush और मैं तुम सभी का वेलकम करता हूं Anime Explainer यूट्यूब चैनल के एक और ब्रांड न्यू वीडियो में। और आज के वीडियो में हम लोग एक्सप्लेनेशन करने वाले हैं Chainsaw Man एनिमे सीरीज के एपिसोड 4 को। So now without wasting any more time let's get on to the explanation. Episode की शुरुआत पावर के वही फ्लैशबैक को दिखाते हुए होती है, जहां पे हम देखते हैं कि पावर बहुत ही डिफरेंट डिफरेंट टाइप के एनिमल्स और बर्ड्स को मार के खा रही होती है, उनका खून पी रही होती है और अपनी पेट कैट मियाओ के साथ एक अच्छा टाइम बिता रही होती है। पर तभी बैट डेविल आके उसकी कैट को किडनैप कर लेता है और बोलता है कि जब तक तुम मुझे एक ह्यूमन ला के नहीं दोगी तब तक मैं तुम्हारी पेट कैट मियाओ को रिलीज नहीं करूंगा। पावर तुरंत एक ह्यूमन को ढूंढने के लिए शहर की तरफ भाग जाती है और भागते भागते ही वो अपने मन ही मन में सोच रही होती है कि वो एक कैट की ज़िंदगी बचाने के लिए इतना एफर्ट क्यों डाल रही है, आखिर वो क्यों एक ह्यूमन को सर्च कर रही है एक मामूली सी ज़िंदगी बचाने के लिए। और तभी उसे समझ में आता है कि उसे एक्चुअल में उस कैट से लगाव हो गया है। वो ये भी बात एक्सेप्ट करती है कि ये एक फुलिश रीज़न है, बट साथ ही साथ वो ये भी बोलती है कि उसे खून पसंद है, उसे खून की सारी चीज़ें पसंद है, पर खून की एक चीज़ जो कि उसे हैप्पीनेस देती है और वो ये है कि खून गर्म होता है। इसके बाद सीन शिफ्ट होकर फिर से प्रेजेंट में आ जाता है, जहाँ पे हम देखते हैं कि डेंजी ने बोथ पावर और उसकी पेट कैट मियाओ को बचा लिया है। पावर डेंजी से पूछती है कि तुमने मुझे क्यों बचाया जबकि मैंने तो तुम्हें मारने की कोशिश करी थी। तो डेंजी उसे रिप्लाई करता है कि वही उसी चीज़ के लिए जिस जिस चीज़ का तुमने मुझे ऑफर दिया था। पावर रिप्लाई करते हुए बोलती है कि क्या बेवकूफ़ी भरा रीज़न है ये, पर अब जब तुमने मेरी पेट कैट और मुझे बचा लिया है तो ठीक है, तुम अपना रिवॉर्ड ले सकते हो। डेंजी इस चीज़ को सुन के बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है, पर तभी एक धमाका होता है और डेंजी का हाथ कट के ज़मीन पे गिर जाता है और लीच डेविल, एक लीच डेविल वहाँ पे आ जाती है और डेंजी का हाथ उठा के उसे खा जाती है। डेंजी पावर से पूछता है क्या तुम चल सकती हो, पर पावर बोलती है कि नहीं, मैं एक इंच भी नहीं हिल सकती, तुम बस मियाओ को लेके, मेरी पेट कैट को लेके भाग जाओ यहाँ से। बट डेंजी नहीं जाता और वो अपनी कॉर्ड खींचता है, अपनी चेनसॉ वाली कॉर्ड खींचता है, पर इस बार डेंजी ट्रांसफॉर्म नहीं होता और वो एक्चुअल में इसलिए क्योंकि प्रीवियस फाइट में डेंजी ने अपना बहुत ज़्यादा ब्लड लॉस किया था, इस वजह से डेंजी ट्रांसफॉर्म नहीं हो पाता सही से। लीच डेविल एक्चुअल में बैट डेविल की गर्लफ्रेंड होती है। उसे मालूम चल चुका है कि डेंजी ने ही बैट डेविल को मारा है, पर तब भी वो उसे यहाँ से जाने का ऑफर देती है क्योंकि उसे डेंजी क्यूट लग रहा होता है। डेंजी पूछता है कि पावर और मियाओ का क्या होगा, तो लीच डेविल रिप्लाई करती है कि नहीं, उन दोनों को तो मरना होगा। इसके बाद डेंजी लीच डेविल से फाइट करने के लिए रेडी हो जाता है, उससे फाइट करने लगता है और अपनी पावर डेंजी को देख के इंप्रेस हो रही होती है कि ये बंदा इतने एक्सटेंड तक जा रहा है, ऐसे लड़ रहा है और मतलब कि इतना दूर तक जा रहा है सिर्फ एक चेस्ट को प्रेस करने के लिए। डेंजी उस लीच डेविल को एक जोर का मुक्का मारने में तो कामयाब हो जाता है, पर तभी लीच डेविल डेंजी के ऊपर अटैक करके उसे ज़मीन पे ले आती है और डेंजी से बोलती है कि तुम जैसे वीकलिंग से बैट डेविल कैसे मर गया यार, मैंने और बैट डेविल ने कितने सारे सपने देखे थे, कितने सपने सजाए थे कि हम लोग साथ मिलके सारी ह्यूमैनिटी को खाएंगे। हाँ मुझे मालूम है ये एक बहुत ही अजीब सा ड्रीम है, बट स्टिल रोमांटिक है, पर तूने आके सारे सपनों पे पानी फेर दिया तो तुम्हें मरना होगा। और डेंजी रिप्लाई करता है कि मैं तब तक नहीं मरूंगा जब तक मैं कुछ चेस्ट को नहीं प्रेस कर लेता। लीच डेविल रिप्लाई करती है कि अरे यार बैट डेविल इस बंदे के हाथों से मर गया जिसका इतना ज़्यादा चूतिया ड्रीम है। और ये सुनने के बाद डेंजी एक्चुअल में सोच में पड़ जाता है कि हर कोई उसके ड्रीम को चूतिया क्यों बोलता है। इसके बाद वो गुस्से में लीच डेविल से बोलता है कि हर कोई मेरे ड्रीम को चूतिया बोलता रहता है, तो चलो आज हम लोग फैसला कर ही लेते हैं कि किसका ड्रीम ज़्यादा बढ़िया है। यहाँ पे हम लोग एक ड्रीम बैटल करते हैं और अगर मैंने तुम्हें हरा दिया, मैंने तुम्हें मार दिया, तो ये साबित हो जाएगा कि मेरा ड्रीम अच्छा है। लीच डेविल डेंजी के चैलेंज को एक्सेप्ट कर लेती है। इसके बाद हमें इन दोनों के बीच में एक बहुत ही तगड़ा बैटल दिखाया जाता है जिसका असली मज़ा तो भाई एनिमे में देख के ही आएगा। डेंजी सक्सेसफुली लीच डेविल को हर्ट करने में कामयाब होने वाला ही होता है, पर तभी हम लोगों को देखने को मिलता है कि लीच डेविल ने अपनी जो टंग है वो डेंजी के शरीर के आर पार कर दी। लीच डेविल डेंजी को खाने वाली होती है, पर तभी आकी वहाँ पे टाइम पे आके डेंजी की जान बचा लेता है और एक फॉक्स स्पिरिट को समन करके लीच डेविल को मार देता है एंड इसके साथ सक्सेसफुली लीच डेविल एक्सटर्मिनेट हो जाती है। आकी के साथ तीन और लोग आए हुए होते हैं जिसमें से वो दो लोगों को रेस्क्यू और इवैक्यूएशन में मदद कराने के लिए भेज देता है और तीसरी जिसका नाम है हीमिनो, वो क्योंकि बाकियों के कंपैरिजन में सीनियर है तो आकी उन्हें एरिया पे नज़र रखने के लिए बोल देता है कि आप नज़र रखिए कहीं और डेविल्स ना आ जाए। इसके बाद आकी डेंजी को हॉस्पिटल ले आता है और पावर की पेट कैट मियाओ को भी चेकअप के लिए भेज देता है। इसके बाद सीन शिफ्ट होकर हॉस्पिटल की तरफ चला जाता है जहाँ पे हम देखते हैं कि आकी डेंजी को बोल रहा होता है कि मुझे तुम्हारा हाथ मिला और मैंने बस तुम्हारी बॉडी में थोड़ा सा खून चढ़ाया और तुम्हारा हाथ खुद ब खुद अटैच हो गया, रीअटैच हो गया। तुम सच्ची में एक डेविल की तरह हो जो कि ब्लड से अपने आप को रीजनरेट कर लेता है। डेंजी आकी को बोलता है कि मैंने देखा तुम उस डेविल के साथ बहुत ज़्यादा फ्रेंडली बिहेव कर रहे थे, तो आकी बोलता है कि अरे यार तुम्हें सच्ची में कुछ नहीं मालूम ना। एंड इसके बाद आकी बताता है कि एक्चुअल में जो डेविल हंटर्स रहते हैं वो डेविल्स के साथ कॉन्ट्रैक्ट बनाते हैं डेविल्स से लड़ने के लिए एंड आकी ने उस फॉक्स डेविल के साथ कॉन्ट्रैक्ट बनाया है। आकी उस फॉक्स डेविल को कभी भी समन कर लेता है एंड इन रिटर्न वो फॉक्स डेविल आकी के बॉडी का थोड़ा सा हिस्सा ले लेता है और इस टाइम बस उसके हाथ की थोड़ी सी स्किन ली है उसने। आकी बोलता है कि डेविल्स ह्यूमंस को मारना चाहते हैं, same goes for the fiends. Denji reply करता है कि पर पावर तो ठीक ठाक है। इसके बाद आकी बताता है कि मैंने सर्विलेंस कैमराज में चेक किया था जब तुम लोग पेट्रोल करने जा रहे थे, उसके बाद मैं उस घर में गया था जहाँ पे बैट डेविल था और वहाँ पे मुझे पावर के ब्लड के कुछ छींटे मिले। पावर ने तुम्हें मारने की कोशिश करी थी ना, पर तब भी तुम पावर को क्यों बचाना चाह रहे हो? ये दूसरी टाइम है, ये दूसरा टाइम है जब तुम एक डेविल को बचा रहे हो। डेंजी रिप्लाई करता है अच्छा ऐसा कुछ हुआ था, मुझे तो याद नहीं है। आकी को याद आता है कि कैसे नॉर्मल सिविलियंस चेनसो मैन की तारीफ कर रहे होते हैं, उसे thank you बोल रहे होते हैं। हाँ एक आदमी रहता है जो कि बोल रहा होता है कि चेनसो मैन बहुत ही घटिया आदमी है, उसने मेरी गाड़ी डेविल के ऊपर फेंक के मारी, बट ऑलमोस्ट सारे लोग चेनसो मैन को thank you ही बोल रहे होते हैं। और इस इंसिडेंट में, इस आज के इस इंसिडेंट में कोई भी मरा नहीं हुआ होता है। तो आकी डेंजी को एक ऑफर देता है, वो उससे बोलता है कि अगर मैंने ये सारी बातें मकीमा सान को बताई तो वो डेफिनेटली पावर को जान से मार देंगी और तुम्हारी लाइफ भी रिस्क में आ जाएगी। तो इंस्टेड मैं तुम्हें एक ऑप्शन देता हूँ कि आज से तुम मेरी सारी बातें मानना और मैं मकीमा सान को आज के इंसिडेंट के बारे में सारी सच्चाई नहीं बताऊंगा और तुम लोगों को बचा लूंगा। डेंजी आकी के ऑफर को एक्सेप्ट कर लेता है और बोलता है कि मुझे मालूम है मेरा ड्रीम तुम लोगों के ड्रीम के जितना बड़ा नहीं है, बट स्टिल मैं भी अपने ड्रीम के लिए उतना ही सीरियस हूँ जितने तुम लोग हो, so you guys can count on me. Aki room से बाहर आ जाता है। हम देखते हैं पावर और हिमिनो उसका वेट कर रही होती हैं। पावर आकी से बोलती है कि डेंजी से बात करने के बाद अब तो तुम्हें मालूम चल गया होगा ना कि मैं इनोसेंट हूँ। आकी पावर की हथकड़ियाँ खोल देता है। हिमिनो आकी से बोलती है कि तुम्हें मालूम है ना कि तुम क्या कर रहे हो, अगर अब पावर ने किसी भी ह्यूमन की जान ली तो इसकी पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी, पूरा ब्लेम तुम्हारे ऊपर ही आए। आकी जवाब देता है कि सभी डेविल्स और फींड्स हम डेविल हंटर्स के दुश्मन हैं, बट अगर उनमें से कोई डेविल या फींड हमारी मदद कर सकता है डेविल्स और फींड को मारने में तो हमें उनका यूज़ ज़रूर करना चाहिए। शाम को आकी मकीमा के पास आता है, बट रूम के अंदर एंटर करने से पहले वो अपने लुक्स को थोड़ा सा संवारता है, आई I mean mean, अपने आप को थोड़ा सा ठीक करता है। इसके बाद वो मकीमा के रूम में एंटर करके उन्हें पूरे इंसिडेंट की सारी रिपोर्ट्स देता है। वो बताता है कि डेंजी और पावर गलती से शहर से बाहर चले गए थे, वहाँ पे उन्हें बैट डेविल मिला, डेंजी ने बैट डेविल को मार दिया। इसके बाद डिवीजन फोर ने आके लीच डेविल को मार दिया और बस यही था इंसिडेंट। मकीमा बोलती है कि पर पावर और डेंजी कुछ ज़्यादा ही बाहर चले गए थे शहर से। आकी रिप्लाई करता है कि हाँ मुझे मालूम है, बट इस इंसिडेंट में किसी भी ह्यूमन की जान नहीं गई और हम लोगों ने दो डेविल्स को भी मार गिराया, सो I guess हम लोग इस चीज़ को नज़रअंदाज कर सकते हैं। मकीमा बोलती है कि अच्छा चलो ठीक है फिर। पर जब आकी जा रहा होता है रूम से बाहर तब मकीमा ये भी बोलती है कि आकी अब तुम शायद नरम दिल हो रहे हो, क्या ये डेंजी की संगत का असर है? और आकी रिप्लाई करता है कि नहीं मैं बिल्कुल भी नहीं बदला हूँ। इसके बाद सीन शिफ्ट होकर नेक्स्ट डे मॉर्निंग की तरफ चला जाता है, जहाँ पे हमें आकी के मॉर्निंग का रूटीन दिखाया जाता है जो कि बहुत ही ज़्यादा वेल मैनर्ड है और हम लोगों को यहाँ पे मालूम चलता है कि आकी कितना ज़्यादा डिसिप्लिन्ड बंदा है और आकी के साथ रहते रहते डेंजी में भी थोड़े से मैनर्स आ रहे हैं। आकी खाना बना रहा होता है तभी दरवाजे पे कोई पर्सन बहुत ही तेज़ से खड़खड़ा रहा होता है, नॉक कर रहा होता है। आकी और डेंजी पूरा चौकन्ना हो जाते हैं। तभी हम देखते हैं कि वो पर्सन दरवाज़ा तोड़ के घर के अंदर आ जाता है and this person is none other than our Power. Power बताती है कि अब से वो आकी और डेंजी के साथ ही रहेगी। इसके बाद आकी को मकीमा का कॉल आता है। मकीमा आकी को समझाती है कि उन्होंने ही पावर को आकी के पास रहने भेजा है ताकि आकी डेंजी के साथ साथ पावर का भी ख्याल रख सके। आकी पूछता है कि आप ये सारे नमूने मेरे पल्ले ही क्यों बांध रही हो, तो मकीमा उसका रिप्लाई करती है कि क्योंकि मैं तुम पे ही सबसे ज़्यादा ट्रस्ट करती हूँ। और आकी इस बात को सुन के मतलब ब्लश कर जाता है, बंदा खुश हो जाता है, कोई कौन नहीं ब्लश करेगा इस चीज़ को सुन के। और आकी फिर ऑब्वियसली बिना किसी क्वेश्चन के मान जाता है। आगे हम देखते हैं कि आकी जब पावर को खाना सर्व करता है तो खाने के अंदर सब्जियां देख के पावर गुस्सा हो जाती है और उन्हें फेंकने लगती है। तभी डेंजी और आकी इस चीज़ को देख के बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाते हैं और बोलते हैं कि तुम्हें खाने की कभी भी डिसरिस्पेक्ट नहीं करनी चाहिए। और लाइक पावर एक फींड है तो उसे ऑब्वियसली ह्यूमंस के तरह रहना नहीं आता, उसे खाना सही से खाना नहीं आता, वो दिनों दिनों तक नहाती नहीं है, उसे टॉयलेट सही से फ्लश करना नहीं आता। इसके बाद आकी और डेंजी उसको मैनर्स सिखाने लगते हैं। अगले सीन में हम देखते हैं कि जब डेंजी टॉयलेट को साफ कर रहा होता है तब पावर उसके पास आती है और अपने ब्रेस्ट की तरफ इशारा करते हुए बोलती है, क्या तुम हमारी डील को भूल गए? तुम अब अपना ड्रीम फाइनली पूरा कर सकते हो। और इस चीज़ को सुन के डेंजी के पसीने निकलने लगते हैं। पावर बोलती है कि तुम मेरी ब्रेस्ट को 3 बार दबा सकते हो, पहली कि तुमने मेरी पेट कैट मियाओ को बचाया, दूसरा कि तुमने उस डेविल को मार गिराया, और तीसरा कि तुमने मुझे आकी से बचाया। पहले तो मतलब पावर ऐसे ही झूठ झूठ में बोल रही होती है कि डेंजी चलो ठीक है हमारी डील हो गई, बट अब पावर एक्चुअल में डेंजी से इम्प्रेस्ड है तो वो डेविल डेंजी को उसका रिवॉर्ड दे रही होती है। और डेंजी मनी मन में सोच रहा होता है, यार मैंने तुझे क्या समझा था, तू तो एंजल निकली। और ये एपिसोड यहीं पे एंड हो जाता है। सो गाइस बस यही था वीडियो। अगर वीडियो अच्छा लगा लाइक कर देना, चैनल में सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। मैं मिलूंगा तुम लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टाटा।